हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे यूरोपियन क्रिकेट नेटवर्क में जो सीरीज चल रही है, सीज सुपर सीरीज, पांचवा हफ्ता शुरू होने वाला है। कल इसका पहला मैच है 11 जुलाई को। इंडिया के टाइम के हिसाब से 1:30 बजे ये मैच शुरू हो जाएगा। Seas super series championship weekend में 4 टीम रजिस्टर कर चुकी है अपने इस ग्रुप के अंदर। 4 ग्रुप थे, 4 हफ्ते मैच खेले गए, हर हफ्ते एक एक नई टीम निकली। यहाँ पर आप देख सकते हैं Bohemia CC, Brno Rangers, Prague Spartan और पराग बारबेरियंस। 4 टीम 4 हफ्ते में से निकलकर पांचवें हफ्ते में पहुंची है। हर हफ्ते एक एक टीम निकली है, जिसमें से ये 4 मजबूत टीम निकलकर आई है अपने अपने ग्रुप में से। कल से शुरू होगा ये चारों टीम का मुकाबला और बहुत मज़ा आने वाली है। कल इसका आखिरी हफ्ता है, इसीलिए इसको चैंपियनशिप वीकेंड का नाम दिया गया है। बहुत लंबा ये 4 हफ्ते का टूर चला और कल पांचवा हफ्ता फाइनल हफ्ता है। मैच जो कल से शुरू होंगे, 4 मैच एक दिन में खेले जाएंगे और दूसरे 4 दूसरे दिन खेले जाएंगे, जिसमें फाइनल भी इंक्लूड्स होगा। कल 1:30 बजे पहला मैच खेला जाएगा, उसके बाद में 2 घंटे के गैप के हिसाब से चार गेम होंगे। पहला मैच जो खेला जाएगा इस वीडियो में हम जिसकी बात करने वाले हैं, Bohemian CC versus Prague Spartan की। संडे को ही फाइनल खेला जाएगा। संडे को थोड़ा टाइम शेड्यूल चेंज होता है, 2 मैच स्टार्टिंग के बाद एक एक घंटे का गैप आपको नजर आएगा एलिमिनेटर राउंड में और फाइनल के मैच के लिए। इसमें ये थोड़ा सी डिफरेंस है बस, और कुछ नहीं है। पिच की अगर बात कर ले तो पिच न्यूट्रल ही रहती है और क्योंकि आर्टिफिशियल पिच है तो यहाँ पर दोनों ही बैट्समैन और बॉलर दोनों के लिए ही हेल्प रहती है और बॉलर काफ़ी एक हद तक हावी भी हो जाते हैं और बैट्समैन को भी दिक्कत कभी कभार ऐसा नज़र आता है, क्योंकि यहाँ पर 10 ओवर का गेम है तो हीटिंग करने के ही बारे में लोग सोचते हैं और गेम ही वैसा है, तो अर्ली विकेट भी हमें अक्सर नज़र आ जाती है और नहीं आती तो वरना फिर 1 विकेट पे, 2 विकेट पे या 0 विकेट पे ही 100-100 रन, 150 रन भी टीम ने यहाँ पर टारगेट दिए हैं और चेज भी हो गए हैं। तो चलिए प्रोबेबल 11 जो कि हम बात कर लेते हैं दोनों ही टीम की क्या रहेगी। यहाँ पर मैंने जो Playing 11 बताई है वो बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से है। विकेट कीपर के सेक्शन में एक जो कंफ्यूजन रहेगी कि दोनों में से कौन खेलता है, नबील खेलते हैं या फिर प्रताप जगपत खेलते हैं। तो अगर ये दोनों में से कोई भी खेलता है तो हो सकता है कि स्टार्टिंग के मैच में अगर पहला जैसे मैच है तो इन दोनों में से कोई भी 1 डाउन या 2 डाउन आ सकता है। मोस्टली इनका नंबर बैटिंग इनकी लेट ही आती है या तो आती ही नहीं। तो आप यह यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ओपनर इनके हैं मुख्तार, फिर Zahid Mahmood, अक्सर इनको भी लोअर डाउन में भेजा जाता है। उसके बाद में अली वकार जो एक इनके बॉलर हैं, वो अपने आप को इनको प्रमोट किया जाता है अगर कभी ज़्यादा कुछ हिटिंग करना हो तो। अली वकार एक तरीके से हिटर है इनके। जावेद इकबाल यहाँ पर इनकी कप्तानसी की दौड़ भाग दौड़ संभालेंगे। बेंच पर ये कुछ खिलाड़ी है, हो सकता है इसमें से किसी को मौका मिले कल के मैच के लिए, अदरवाइज़ क्योंकि जो लास्ट वीकेंड इन्होंने खेला है उसमें ये एक भी मैच में इन प्लेयर को मौका तो नहीं मिला था, तो हो सकता है इस हफ्ते इनको मौका दिया जाए, अब कुछ कह नहीं सकते। और यहाँ पर दो खिलाड़ी और ऐसे हैं, जी हसनन और ककरिया, ये दोनों में से एक खेलने के चांस कंफर्म है। देखते हैं दोनों में से कौन खेलता है, या तो दोनों के बदले जो बेंच पर है उसमें से भी कोई एक आ सकता है दोस्तों। बाकी तो इनके जो प्लेयर मैंने यहाँ पर बताए हैं वो फिक्स ही रहेंगे। पराग स्पार्टन भी एक मजबूत टीम है और इसके तो स्टार्टिंग के मैं बोलूँगा 4 से 5 प्लेयर ही है, जो टॉप के ही 6 प्लेयर हैं जो बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग भी करेंगे। तो आपके लिए तो इनके 4 से 5 टॉप के ही प्लेयर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपकी अगर हेड टू हेड खेलते हैं तो फैंटेसी स्पोर्ट्स में। इनका भी मैंने यहाँ पे लाइनअप जो दिया है बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से दिया है, जो भी हफ्ते में जो भी परफॉर्मेंस वाइज यहाँ पर मैंने बताया है। इनका कीपर तो फिक्स ही है लगभग, और इनके प्लेयर भी उतने नहीं है, 14 प्लेयर की इनकी टोटल ही टीम है। तो 2 प्लेयर बेंच पर है, तो हो सकता है दोनों में से विनीत को मौका दिया जा सकता है, कार्तिक एकम्बरम की जगह पर भी दोनों में से किसी एक को मौका मिल सकता है। यहाँ पर भी मैं बता दूँ, संतोष और अशोक दोनों में से किसी एक के खेलने के चांसेस होते हैं। स्टार्टिंग में जब मैच शुरू हुई थी तो अशोक के साथ टीम ने शुरुआत की थी और एंडिंग में फाइनल में सेमीफाइनल में तो इन्होंने सोमनाथ बेमरेड्डी को मौका दिया था दोस्तों। तो देखते हैं अभी कल प्रोबेबल 11 की फाइनल क्या होती है। टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पर मैं टीम प्रोवाइड कर दूंगा लाइनअप के साथ, और वहां पर आपको एक्स्ट्रा टीम भी जीएल के लिए जो मैं खेलूँगा वो आपको वहां पर नज़र आ जाएगी। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और चैनल सब्सक्राइब करने के बाद टेलीग्राम पर भी जुड़ जाइएगा, क्योंकि लास्ट मोमेंट की जो न्यूज़ होती है वो वहाँ पर ही पोस्ट होती है, क्योंकि वीडियो में हम नहीं दे सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Dream 11 head to head team के लिए सबकी ये जो जनता सिलेक्ट किए हैं उसके हिसाब से ये है, बट जनता का वीसी मैं बता दूं आर ये है अपना क्या है गणेशन, पी प्रसन्न गणेशन है, बट मैंने यहाँ पर चेंज किया है और सेन गुप्ता को वीसी के लिए ट्राई किया है। आप चाहिए तो जनता के साथ भी जा सकते हैं, प्रसन्न गणेशन के साथ अपना भी वीसी सिलेक्ट कर सकते हैं हेड टू हेड में। मेरी ये हेड टू हेड टीम है। जीएल अगर आप खेल रहे हैं तो जीएल के लिए यहाँ पर मैंने कुछ नाम मेंशन किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। दोनों ही टीम से मैंने 2-2 3-3 प्लेयर निकाले हुए हैं जो बेस्ट हैं और जो बेस्ट कर सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में ही। एक तरीके से ये जो वेंकटेश है अपना क्रांति वेंकटेश जो है वो बैटिंग में टॉप वन डाउन आते हैं तो या ओपनर भी आ जाते हैं, तो इनका बैटिंग से ही कंट्रीब्यूशन जो भी है रहेगा। तो आप समझ लीजिए अगर खेल गए तो 50 मार देंगे, 35 मार देंगे, और नहीं चले तो समझिए 10 रन 20 रन पे भी ये आउट हो सकते हैं। तो एक तरीके से जीएल में इसके ऊपर, इस खिलाड़ी के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो सीवीसी का, अगर खेल गए तो बहुत अच्छा पॉइंट ये आपको दे सकते हैं। बाकी मैं बता दूं नीरज त्यागी भी अच्छे खासी बैटिंग भी कर लेते हैं और बॉलिंग में तो मेन बॉलर हैं इनके लिए। प्रसन्न गणेशन भी अच्छे ऑलराउंडर है। अब्दुल Farhad को भी प्रमोट किया जाता है। अली वकार भी हीटर है, तो बॉलिंग और बैटिंग से तो दोनों ही अच्छे हैं और अली वकार भी हीटर हैं और 6 चौके भी मार दिए आपके लिए, तो अच्छे खासे पॉइंट आपको दे सकते हैं। जावेद इकबाल की बैटिंग इतनी नहीं आती है क्योंकि ये जल्दी बैटिंग पर आते नहीं है, तो ये बॉलिंग से ही आपको कुछ पॉइंट दे सकते हैं। 2 विकेट भी ले लिए तो आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। तो वीसी एटलीस्ट वीसी का इनके ऊपर रिस्क लिया जा सकता है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको ये डिटेल्स और ये जानकारियाँ पसंद आई होगी और होप करूँगा कि आप मेरी जानकारियों के यूज़ करके ग्रैंड लीग भी जीतें और अपना हेड टू हेड में भी परफॉर्मेंस बनाए रखें। Thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करिएगा। और हमारा टेलीग्राम का फ्री चैनल है, आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं और हमें खुशी होगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much, bye.